Hello everyone, how are you? I hope आप सब अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और लाजवाब होंगे मेरे प्यारे साथी। तो आप सबका स्वागत है पावर ऑफ एजुकेशन के इस प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहां पर मेरे मित्रगण साथी आज हम BA 3RD SEMESTER के 2024-25 के उन तमाम साथियों के लिए अपने वीडियो का आगाज करते हैं मेरे भाई, अपने syllabus का आगाज करते हैं कि इस बार हमें क्या-क्या पढ़ने को मिलने वाला है, क्या चेंजिंग हुई है मेरे प्यारे साथी, और 2024-25 के अंदर किस तरीके का पेपर निकल के तुम्हारे बीच में आएगा, EXAM SYLLABUS कैसा है, EXAM SYLLABUS का पैटर्न कैसा है मेरे मित्रगण साथी, कौन सी सीरीज तुम सही खरीदोगे तो तुम्हारे लिए 100% पेपर निकलने वाला है। क्योंकि सबके बीच में यही होता है कि हाँ, सर हमने शिखर के लिए, हमने सुपर के लिए, पर पेपर में कुछ क्वेश्चन आउट ऑफ syllabus थे। मेरे भाई सब चीजों का सोल्यूशन देकर जाने वाला हूँ, घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। चलिए मेरे प्यारे साथी मैं देख लेता हूँ थोड़ी सी क्वालिटी ओके क्या, सब कुछ ओके क्या, क्लास ओके है क्या, सब कुछ चेक कर लेना चाहिए, ठीक है ना। तब तक तुम अपने प्या-, प्यारे प्यारे साथियों से कहिए कि भैया जल्दी से आ जाइए और अपनी क्लास के अंदर ज्वाइन हो जाइए। मेरे भाई एप्लीकेशन पर आपकी क्लास की शुरुआत हो चुकी है और एप्लीकेशन के अंदर मैं आपसे यही कहूंगा कि जिन बच्चों ने अभी तक एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है वो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें और अपनी क्लास को भैया उसके अंदर से ले लीजिए, ठीक है ना। क्लास के ऊपर अपने syllabus शुरुआत कर दिया गया है एप्लीकेशन के अंदर। तो अपने मित्रगण साथियों को भी कहिए कि भैया क्लास लिया करो, BATCH लो सबके साथ, और फीस भी कोई खास नहीं है, ठीक है ना। कितनी है? मात्र 499 रुपए। मैं चेक करता हूँ यार, और फीस भी कोई खास नहीं है, ठीक है ना। कितनी है मात्र? हाँ ठीक है, ओके है, सब कुछ भैया क्लियर है। हल्का सा जूम आउट तो लेगा मेरे प्यारे साथी, थोड़ी सी प्रॉब्लम्स है, कोई दिक्कत नहीं, सोल्यूशन हो जाएगा। कुछ दिन की ये बात रहेगी क्योंकि अभी अपना ना कैमरा आने में थोड़ा टाइम लगेगा मेरे भाई। जैसे ही हमारा कैमरा आ जाता है उसके बाद में आपकी क्लासेस के अंदर ये सोल्यूशंस हो जाएंगे, ठीक है। कैमरा देख रहे हैं, मिल नहीं रहा है, ठीक है। अभी सुनो मेरे प्यारे साथी, आज हम बात करेंगे तृतीय सेमेस्टर के अंदर। तृतीय सेमेस्टर यानी आपका जो अभी स्टार्ट होगा 2024-25 के अंदर, 2024-25 को मिलाकर जो शुरुआत होने वाली है। syllabus बुक का नाम क्या रहेगा? आधुनिक काव्य हमारी बुक का नाम रहेगा मेरे मित्रगण साथी। पेपर जो निकलेगा वो तुम्हारे कितने नंबर का रहेगा, सारी टोटल जानकारी मैं आपको देकर जाने वाला हूं। देखिए मेरे प्यारे साथियों, तुम्हारा पेपर एग्जाम में लिखित में जो आएगा वो मात्र 120 नंबर का आएगा। कितने नंबर का आएगा मेरे प्यारे साथी? 120 नंबर का डिसाइड हुआ है कि कितने नंबर में आएगा, 120 नंबर में आएगा। 30 नंबर आंतरिक मूल्यांकन के रहेंगे, यानी तुम्हारे चाहे वो या आपके कुछ भी, अ, असाइनमेंट वगैरह लेती है कॉलेज वाले, या तुम्हारे अटेंडिंग, अटेंडेंस वगैरह होगी, सब चीजों को टोटल मिलाकर तुम्हारा 150 नंबर का पेपर माना जाएगा। पास होने के लिए यूनिवर्सिटी ने 36 नंबर डिसाइड किए हैं कि अगर जिस बच्चे के 36 नंबर वो पास होगा, ठीक है। तो 3rd SEMESTER के अपने syllabus में पढ़ने को क्या मिलेगा मेरे प्यारे साथी? तो आधुनिक काव्य के अंदर आधुनिक काल के हमारे जितने भी कवि थे उनके बारे में हमें पढ़ने को मिलेगा, चाहे वो द्विवेदी जी थे, भारतेंद्र जी थे, चाहे तुम्हारे और जितने भी तुम्हारे रहे होंगे, इसमें सुमित्रानंदन पंत जी हो गए, उन सब चीजों के बारे में हमें आधुनिक काव्य के अंदर पढ़ने को मिलेगा। हम तमाम चीजों पर बात करेंगे मेरे प्यारे साथी। यहाँ पर देखिए जिसने मेरे भाई, यानी मैंने कहा तुम्हारे BATCH की भैया शुरुआत हो चुकी है। मैंने कहा हम मित्रगण साथी 499 हमारे BATCH की पूरी फीस रखी गई है। 499 एप्लीकेशन पावर ऑफ एजुकेशन पर आपकी शुरुआत कर दी गई है। एप्लीकेशन का नाम क्या है, प्ले स्टोर पर जाइए और पावर ऑफ एजुकेशन लिखिए और क्या कीजिए मेरे प्यारे साथी, डाउनलोड कर लीजिए। अदरवाइज मेरे भाई वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी तुम्हें लिंक मिल जाते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर भी तुम क्या कर सकते हो, एप्लीकेशन डाउनलोड कर कर यहाँ से क्या कर सकते हो मेरे प्यारे साथी, आई थिंक अपना बेच ले सकते हो। 499 में प्रॉफिट क्या क्या है तुम्हारा ये भी सुन लो, प्रॉफिट सुन लो मेरे प्यारे साथी। पहली बात तो ये कि भैया तुम्हें मार्केट से कोई भी सीरीज लेने की जरूरत नहीं है, चाहे तुम्हारे 4 सब्जेक्ट है, 5 सब्जेक्ट है, 6 सब्जेक्ट है, सारी की सारी सीरीज तुम्हें बिल्कुल फ्री मिलेगी, ठीक है। एक बार तुम्हें 499 रुपए पर लगाने होंगे, उसके बाद में पूरी सीरीज फ्री रहेगी। सारे नोट्स मेरे भाई जितने भी पावर ऑफ एजुकेशन के एक्सपीरियंस टीचर तुम्हें जो नोट्स खुद तैयार करेंगे वो सारे के सारे नोट्स तुम्हें बिल्कुल फ्री मिलेंगे मेरे भाई। पीडीएफ जितनी भी होगी बिल्कुल फ्री मिलेगी। यानी जो सेकंड सेमेस्टर में मेरे भाई जिन जिन बच्चों ने 200, 250, 50 रुपए पर सब्जेक्ट चार्ज लगाया था पीडीएफ लेने के लिए, गेस पेपर लेने के लिए चार्जेस लिए थे, वो कुछ नहीं लगेगा, वो बिल्कुल फ्री रहेगा। सेकेंड सेमेस्टर में बहुत प्यार दिए तुम लोगों ने हमारे इस BATCH को मेरे भाई, और इसी के तहत हम 3rd semester में पूरी एनर्जी के साथ मैदान में उतरे। सुनो मेरे भाई, 499 में लेने वालों के लिए और क्या प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट की भरमार है, ऑफर की भरमार है मेरे भाई। सुनो, 499 वाले की मेरे भाई एप्लीकेशन पर चाहे तुम 200 बच्चे हो, पावर ऑफ एजुकेशन पर 300 बच्चे, कितने भी परचेज करोगे तुम, कितने भी परचेज करते हो एप्लीकेशन के अंदर ध्यान रखना मेरे भाई, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के अंदर टॉप 5 बच्चे अगर कोई आता है, टॉप 5 स्टूडेंट, टॉप 5 स्टूडेंट्स के लिए मेरे मित्रगण साथी क्या रहेगा, टॉप 5 स्टूडेंट्स के लिए मेरे भाई पहले स्टूडेंट 11,000 का इनाम है नगद मेरे भाई, 11,000 का। दूसरा मेरे मित्रगण साथी 5100 का, तीसरा मेरे प्यारे साथी 3100 का है, ठीक है ना। चौथा मेरे मित्रगण साथी 2100 का है, पांचवा मेरे प्यारे साथी 1100 का। ये भैया 5 इनाम तुम्हारे बीच में रहने वाले हैं जो मेरे भाई पावर ऑफ एजुकेशन के 499। सर क्या इसमें केवल हिंदी पढ़ने को मिलेगी, क्या केवल हिंदी के नोट्स मिलेंगे 499 में? तो भैया बिल्कुल नहीं मेरे प्यारे साथी, ऑल सब्जेक्ट मेरे प्यारे साथियों, ऑल सब्जेक्ट आर्ट के तुम्हें ऑल सब्जेक्ट की पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, ऑल सब्जेक्ट की सीरीज मिलेगी, वो भी मात्र 499 रुपए में। अब तुम्हारे हाथ में मेरे प्यारे साथी कि यहाँ पर देखो 499 एक बार लगाने के बाद तुम यहाँ पर इन 5 स्टूडेंट में भी शामिल हो सकते हो और अपने बेहतरीन इनाम को वापस भी, इनाम लेकर अपनी फीस को वापस भी रिटर्न भी कर सकते हो। बात 11,000 की नहीं है, बात अपने पापा को स्टेज के ऊपर लेके जाना कि देख पापा आज मैंने 11,000 का इनाम जीता है, कंपटीशन लड़ा हूं मैं, ठीक है ना, ये मेन इंपॉर्टेंट है। तो मेरे प्यारे साथी अपने तमाम साथियों को बताकर परचेज करने की सोची है, एप्लीकेशन में किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम आती है परचेज करते टाइम किसी भी प्रकार की, तो मेरा नंबर दिया गया है तुम्हें seven two zero double six zero eight two eight. मेरा प्यारा साथी, ये मेरा पर्सनल नंबर है जीरो एट टू एट सिक्स। इस पर्सनल नंबर पर आप मेरे साथ बात कर सकते हो, कॉन्टेक्ट कर सकते हो कि सर एप्लीकेशन में हमने लेनी है, एक्चुअल में ये, ये प्रॉब्लम्स आ रही है, किस तरीके से इसका सोल्यूशन निकलेगा, ठीक है ना। ये सारी तमाम चीजें तुम इसके अंदर कर सकते हो। चलें भैया अब EXAM SYLLABUS पर बात करें, पेपर कितने नंबर का आएगा, किस टाइप से आएगा, कौन सी बुक एग्जाम में लेनी है तुम लोगों ने एग्जाम की दृष्टि से। मेरे भाई मैंने कहा बुक लेने की जरूरत नहीं है, मैं वादा करता हूं तुमसे मेरे भाई, लगभग तुम्हारा हंड्रेड परसेंट पेपर बाहर जाने ही नहीं देंगे हम इस बार। तुम्हें लेने की जरूरत नहीं है, तुम्हें फुल डाटा मिलेगा ही मिलेगा। प्लस तुम्हारे लिए लेना क्या है, तो मार्केट में तुम्हारे बीच में मेरे भाई ओनली हमारा क्या आएगा, हमारी भैया five top five top five मेरे प्यारे साथी, टॉप फाइव मॉडल पेपर की एक बुक निकलेगी पावर ऑफ एजुकेशन की। टॉप फाइव मॉडल पेपर की एक बुक निकलने जा रही है, ठीक है ना, एक बुक निकलने जा रही है टॉप फाइव, जो भैया बहुत गहन अध्ययन करने के बाद तुम्हारा गुरुजी खुद बना रहा है। ऐसी बात नहीं है सीधे उठाया डाटा और फेंक दिया, टाइम लगेगा। फर्स्ट, फर्स्ट सेमेस्टर की बुक हमारी मेरे प्यारे साथी 1st sem की बुक जो है 2024-25 की, वो 7 अक्टूबर से पहले पहले मार्केट में आ जाएगी, 7 अक्टूबर से पहले आ जाएगी, मेरा वादा है तुम सबसे। थर्ड सेमेस्टर के लिए थोड़ा समय लगेगा क्योंकि इस बुक को बनाने में टाइम कंज्यूम हो रहा है। इसके बाद तुम्हारी सीधी मैं भैया थर्ड सेमेस्टर की बुक मार्केट में लेकर आऊंगा, थर्ड सेमेस्टर की। तो I think मेरे भाई अक्टूबर, अक्टूबर के महीने में तुम्हारी दोनों ही आ जाएगी। मेरी कोशिश रहेगी मेरे भाई ये बुक तुम्हारी कब तक दे दूंगा मैं, अक्टूबर के महीने में थर्ड सेमेस्टर की टॉप फाइव मॉडल पेपर दे दूंगा, एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, पेपर कैसा आएगा सब कुछ बताऊंगा। पेपर में इस बार तुम्हारी कैटेगरी 3-4 तरीकों से डिसाइड हुई है मेरे भाई, यानी अब की बार तुम्हारे एग्जाम में क्या क्या रहेगा सुनो। फाइव एमसीक्यू दिए गए हैं मेरे प्यारे साथी, यानी जहां पर दो मल्टी फाइव यानी दस नंबर का काम रहेगा। फिर इन्होंने एक खंड तीन खंड में पेपर आएगा तुम्हारा, एक खंड में देखो। फिर इन्होंने फाइव तुम्हारे रिक्त स्थान यानी फिल इन द ब्लैंक्स है मेरे भाई, रिक्त स्थान वाले दे दिए, और ये भी तुम्हारा दो मल्टी फाइव में ही रहेगा, मतलब मेरे भाई दस नंबर का काम। तो एक खंड जो तुम्हारा है मात्र बीस नंबर का आएगा, कितने नंबर का मेरे भाई, बीस नंबर का रहेगा एक खंड तुम्हारा बीस नंबर का। बी खंड में क्या है मेरे प्यारे साथी, आठ आठ नंबर के तुम्हारे कितने, आठ आठ नंबर के पांच क्वेश्चन होंगे, यानी चालीस नंबर का रहेगा। यहां पर तुम्हें अथवा में भी तुम्हें पांच क्वेश्चन मिलेंगे, यानी यहां पर दस क्वेश्चन होंगे जिसमें से तुम्हें आठ क्या करने होंगे, पांच करने होंगे, पांच छोड़ने होंगे, और ये चालीस नंबर का काम रहेगा मेरे भाई, ठीक है। खंड सी के अंदर क्या रहेगा सुनो मेरे प्यारे साथियों, खंड सी के अंदर यहां पर तुम्हारा बीस बीस नंबर के तीन क्वेश्चन करने होंगे, यानी साठ नंबर का आएगा मेरे भाई, ठीक है। लेकिन यहां पर मिलेंगे तुम्हें पांच क्वेश्चन हर एक यूनिट, पांच यूनिट पर तुम्हारा बेस है, पांच यूनिट पर बेस है मेरे भाई, जिनमें से हर यूनिट से एक बड़ा क्वेश्चन निकाला जाएगा।
मेरे भाई पांच मल्टी, पांच में से तीन तुम्हें करने होंगे, पांच क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। साठ और चालीस, सौ, सौ और बीस, एक सौ बीस, यानी टोटल तुम्हारा लिखित में कितना, एक सौ बीस नंबर का काम आएगा। बात समझ में आई तो आगे चलें। मैंने आपसे कहा कि यहाँ पर मैं EXAM SYLLABUS दे रहा हूँ, एप्लीकेशन के ऊपर तुम्हारी क्लास शुरू कर दी गई है। EXAM SYLLABUS यहाँ पर दिया जा रहा है, एप्लीकेशन के ऊपर मेरे भाई तुम्हारी क्या है, क्लास की शुरुआत हो चुकी है, ठीक है ना। एप्लीकेशन पर परचेज कीजिए, वेट मत कीजिए मेरे भाई। सुनो मेरे भाई, आज अगर लेते हो तो तुम्हारे लिए ऑफर चल रहा है, मैंने पहले ही कहा आज लेते हो तो तुम्हारे लिए ऑफर है कि चार सौ निन्यानवे में तुम्हें सारी पीडीएफ सीरीज सब कुछ फ्री है। अगर जितना टाइम कंज्यूम करोगे, जितना मैं आगे जाऊंगा, जितना पेपर के करीब जाऊंगा, ये ऑफर सारे चेंज कर दूंगा। क्या पता चार सौ निन्यानवे वाला सात सौ निन्यानवे में बदल जाए। अभी तुम्हारा थर्टी थ्री परसेंट ऑफ चल रहा है, तुम्हें पता होगा। क्या पता ये सात सौ निन्यानवे का अंदर चला जाए और तुम्हारी पीडीएफ नोट्स जो मैंने फ्री प्रोवाइड करवानी है वो भी मैं बंद कर दूं, क्योंकि भैया तुम्हें पता ही है। तो आज भी लोगे तो भी इतना लगना है, आज से चार दिन बाद लोगे तो भी इतना लगना है। तो फायदा इसी के अंदर है मेरे मित्रगण साथी, कल करे सो आज, आज करे सो अब, क्योंकि तुम करोगे तभी तो हम अपनी क्लास को शुरू करेंगे ना अच्छे से। SYLLABUS शुरू हो गया, मजा तभी है पढ़ाने में जब बच्चे हों क्लास के अंदर, ठीक है ना। सुनो मेरे प्यारे साथी, टाइम टेबल की बात आती है कि सर हमारी क्लास का टाइम टेबल तो फिक्स करो, तो मेरे भाई टाइम टेबल तुम्हारा बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, किस समय कौन सी क्लास रहेगी। एक बार थोड़े से टेक्निकल इश्यूज चल रहे हैं, थोड़ी धीरे धीरे सेटिंग आ जाएगी, कैमरा आना बाकी है, थोड़ा बहुत लैपटॉप वगैरह, एक पीसी वगैरह आना बाकी है, तो धीरे धीरे पांच सात दस दिन तुम बस तुम ये सोचो कि एक बार हम बेच ले लेते हैं, क्योंकि छह महीने में तुम्हारे बीच में बना रहूंगा, अपना बेच धाकड़ चलेगा, टेंशन मत लो। वो कहते हैं ना धाकड़ है धाकड़ है। अब सुनो मेरे भाई, बातें तमाम हो चुकी है, बात आती है तुम्हारे SYLLABUS के ऊपर। तो आधुनिक काल के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, तो मेरे प्यारे साथी पहले पहला जो इकाई नंबर वन में हमें क्या क्या पढ़ने को मिलेगा वो सुनो तुम। इकाई नंबर वन में तुम्हें क्या क्या पढ़ने के लिए मिलेगा इस बात पर सुनो। तो मेरे भाई आधुनिक कविताएं यहाँ पर हमें पढ़ने को मिलेगी, किस किस की मिलेगी, तो भार, भारतेंदु युग की मिलेगी, द्विवेदी युग की मिलेगी, छायावाद की मिलेगी, प्रयोगवाद की मिलेगी, प्रगतिवाद की मिलेगी और नई कविता तुम्हारी, ठीक है, समकालीन कविता होगी, नई कविता होगी, ये तमाम हमारी मेरे प्यारे साथी यूनिट वन में हमें पढ़ने को मिलेगी। उसके बाद काव्य रूप पर आ जाइए। काव्य रूप में मेरे मित्रगण साथी तुम्हें क्या मिलेगा, यहाँ पर तुम्हें भैया काव्य रूप पढ़ने को मिलेगा, बिंब पढ़ने को मिलेगा, प्रतीक हो गए तुम्हारे, रस हो गए, रस का स्वरूप यानी तुम्हारे जितने भी रस है, निष्पत्ति एवं साधारणीकरण, ये सारी तमाम चीजें हमें कहाँ पर मिलेगी, यूनिट वन में पढ़ने को मिलेगी। उसके बाद और क्या मिलेगा, प्रमुख विमर्श मेरे भाई, यानी स्त्री के ऊपर विमर्श करना, वार्तालाप करना या कोई मतलब संवाद करना, दलितों के ऊपर और दिव्यांगों के ऊपर, ये तमाम चीजें हमारी यूनिट वन का चैप्टर यूनिट वन में ही रहेगा, ठीक है ना, यहां से पढ़ने को हमें मिलेगा। बहुत लाजवाब अब की बार तुम्हारा SYLLABUS, क्योंकि यहाँ पर चेंज कर दिए गए मेरे भाई।
कुछ चीजें चेंज हुई है और चेंज क्या हुआ सुनो, आप सबको पता होगा मेरे भाई, पहले हमारे एक ही चैप्टर के एक ही सिलेबस के दो पेपर होते थे, जैसे कि Hindi paper one, Hindi paper two, एक ही सेमेस्टर के दो पेपर थे। अब उनको बदलकर मात्र तुम्हारा एक ही होगा। अब मात्र तुम्हारा क्या होगा मेरे भाई, मात्र एक पेपर होगा, एक ही पेपर होगा, ठीक है ना। ये तुम्हारी चेंजिंग कर दी गई। दूसरा सुनो मेरे भाई, फर्स्ट सेमेस्टर में तुम्हारी काफी बच्चों की रिपेयर है, बेक लगी हुई है मेरे भाई। फर्स्ट सेमेस्टर में बेक BPROM और FPROM वाले बहुत है, FPROM वाले बहुत है मेरे भाई। तो मेरे मित्रगण साथी, जो थर्ड सेमेस्टर का BATCH लेगा 499 में, उसके लिए FPROM और BPROM की फीस भैया 50% छूट है उसकी, यानी उसके मात्र 50% लगेंगे, अढ़ाई सौ रुपए लगेंगे, बाकी की फीस उनको रिटर्न कर दी जाएगी, जितनी भी बनती है उनकी रिटर्न हो जाएगी, अढ़ाई सौ रुपए पे आउट। अगर सीधा लेते हैं तो 499 रुपए में है, और अगर भैया इस तरीके से लेते हैं तो उनको 50% डिस्काउंट हो जाएगा, ठीक है। अब चलो मेरे भाई दूसरी यूनिट में हमें क्या पढ़ने को मिलेगा, यहां पर आ जाओ। इकाई नंबर दो जबरदस्त है मेरे भाई, कर्ण के ऊपर, ठीक है ना, कर्ण के ऊपर रश्मि रथी यहां पर हमें पढ़ने को मिलेगी। क्या मिलेगी मेरे भाई? रश्मि रथी। क्या पढ़ने को मिलेगी? रश्मि रथी, जो किसकी है? राम रामधारी सिंह दिनकर की है, लोक भारती प्रकाशन मेरे भाई। यानी रश्मि रथी एक कविता बड़ी लाजवाब कि कृपाचार्य ने पूछा कर्ण किस जात से हो, किसके हो, फलाना दिखड़ा, बड़ी जबरदस्त मैंने पढ़ाई है मेरे भाई, लाजवाब कविता तुम्हारी सेकेंड ईयर में थी, इस बार हमें यहाँ पर पढ़ने को मिलेगी। पहले ये कहां पर थी भैया? सेकेंड ईयर के अंदर थी, सेकेंड ईयर, ठीक है, सेकेंड ईयर के अंदर थी। अब ये कविता हमें फर्स्ट ईयर में पढ़ने को मिलेगी। कहां पर पढ़ने को मिलेगी? फर्स्ट सेमेस्टर में, फ़र्स्ट सेम में पढ़ने को मिलेगी, ठीक है ना। फ़र्स्ट सेम, पहले ये सेकंड ईयर का हिस्सा हुआ करती थी, पहले जिस जिसने पढ़ा मैंने पढ़ाई है वैसे पूरी की पूरी जबरदस्त तरीके से मेरे भाई। तीसरी इकाई नंबर तीन पर आ जाइए। रश्मि रथी के सात सात सर्ग थे मेरे भाई, सातों के सात सर्ग तुम्हें बहुत अच्छे से मैंने करवाए थे, तुम्हें याद होंगे, मुझे तो अच्छे से याद है, तुम्हें पता नहीं, ठीक है। अब सुनो अगला है मेरे भाई यूनिट नंबर तीन में भारतेंदु हरिश्चंद्र के बारे में। यहाँ पर क्या मिलेगा कि चूर्ण अमल वेद का भारी, यानी इन्हीं की कोई कविताएं होगी जो भी एक्स वाई जेड, ये हमें पढ़ने को मिलेगा। निज भाषा उन्नति है, ये हमें किसकी, इस कवि की भारतेंदु हरिश्चंद्र की पढ़ने को मिलेगी। फिर इसी के अंदर मैथिली शरण गुप्त की भी हमारी जो हमने सेकंड सेमेस्टर में पढ़े, सेकंड ईयर में पढ़ी थी मेरे भाई, लाजवाब कविता तुम्हारी ककई परिताप, बहुत जबरदस्त है मेरे प्यारे साथी, बहुत अच्छे से हमने पढ़ा है। सखी वे मुझसे कहकर जाते, ये भी इसी का हिस्सा थी जबरदस्त तरीके से मेरे भाई। दोनों और प्रेम पलता है, गजब की पोएम में है मैथिली शरण गुप्त की, गजब की जो हमने पढ़ी थी, अब दोबारा पढ़ेंगे और मजा आएगा। अयोध्या सिंह उपाध्याय की हमें क्या पढ़ने को मिलेगा मेरे भाई? प्रिय प्रभास हो गया, दिवस का अवसान हो गया, दुखिया के आंसू हो गए, एक बूंद, ये चार कविताएं हमें किसकी पढ़ने को मिलेगी? अयोध्या सिंह उपाध्याय की पढ़ने को मिलेगी। यूनिट नंबर तीन में हमें तीन कवियों के बारे में पढ़ना होगा, उनकी कविताओं के बारे में पढ़ना होगा। बड़े मजेदार किस्से से हम इसको पढ़ने वाले हैं। इकाई नंबर आगे चलो, इसके बाद में यहाँ पर और भी है, सोहनलाल द्विवेदी जी की रे मन खादी गीत वंदना, ये भी हमें यहाँ पर पढ़ने को मिलेगी।
कौन कौन सी मेरे भाई? यूनिट नंबर तीन में किसकी? सोहनलाल द्विवेदी जी की भी पढ़ने को मिलेगी, रे मन खादी गीत वंदना। श्यामा नारायण पांडे जी के द्वारा कौन सी? हल्दी घाटी का दूसरा सर्ग है, जो भी है मेरे भाई, ये चीजें हमें श्यामा नारायण जी के बारे में पढ़ने को मिलेगा। इकाई नंबर चार में कौन से कवियों के बारे में पढ़ेंगे हम, ये बात सुन के जाना। कहता है जयशंकर प्रसाद, किसके बारे में? जयशंकर प्रसाद के बारे में पढ़ते हैं मेरे भाई। जयशंकर प्रसाद यानी पेसोला की प्रतिध्वनि, बीती भिंभारी, परले की छाया, ये हमारी जयशंकर प्रसाद की कविताएं रहेगी जिनके बारे में हम बात करेंगे। फिर आता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कौन तुम शुभ्र किरण वसना, बड़ी ही लाजवाब है, बारहवीं दसवीं में भी पढ़कर आए हम, बहुत जबरदस्त है। गीति का जूही की कली होगी, ये हमारी किसकी मेरे भाई? संध्या सुंदरा होगी भैया, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है, लाजवाब, बहुत अच्छे कवि थे हमारे, ठीक है। सुमित्रा नंदन पंत के ऊपर बात करें मेरे भाई, किसकी, इसके बाद में हम किसके बारे में पढ़ेंगे? सुमित्रा नंदन पंत के बारे में पढ़ेंगे। तो कहता है मौन निमंत्रण, एक तारा, नौका बिहार गुंजन, ये हमारी कहां पर सुमित्रा नंदन पंत की कविताओं के बारे में। फिर महादेवी वर्मा जी के बारे में इसमें पढ़ेंगे कि जो तुम आ जाते हो एक बार, जो तुम आ जाते हो एक बार मेरे सामने, तो ये चीजें हम यहाँ पढ़ेंगे। तुम मुझसे प्रिय क्या परिचय, ये भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे। मैं नीर भरी दुख की बदली यामा, ये भी तुम्हारी यहाँ पर हम पढ़ने को मिलेगी महादेवी वर्मा की। फिर आती है तुम्हारी सुभद्रा कुमारी चौहान की, बड़ी जबरदस्त है इनकी रानी लक्ष्मीबाई पर भी एक बहुत सुंदर सी कविता थी मेरे भाई सुभद्रा कुमारी चौहान की, कि जीवन फूल कोयल उल्लास इसका रोना, ये कविताएं तुम्हारी भैया यहाँ पर पढ़ने को मिलेगी। तो इकाई नंबर चार भी तुम्हारी यहाँ पर खत्म होती है मेरे भाई। पांच यूनिट नंबर फाइव में हमें क्या पढ़ने को मिलेगा? आपकी बार सिलेबस थोड़ा सा लंबा रहेगा मेरे भाई, थोड़ा सा, इसलिए कहता हूँ मार्केट में हमारे टॉप फाइव मॉडल पेपर पढ़ लोगे तुम्हारे लिए काफी रहेगी। टॉप फाइव मॉडल पेपर यही काफी है तुम्हारे लिए, इतना ही काफी रहेगा तुम्हारे अच्छे अंक दिलाने के लिए, ठीक है ना। अच्छे अंक पास होने के लिए नहीं कह रहा, पास तो दुनिया की कोई ताकत हमें रोक ही नहीं सकती। मैंने आपको बोला है यूनिवर्सिटी को खुला चैलेंज करके निकलना है भैया कि दम है तो फेल कर कर दिखाए, है खुला चैलेंज करके भैया, पास होने के लिए नहीं पढ़ना है, पास तो हम कब के हो जाएंगे, मजे से पढ़ेंगे मेरे भाई। इकाई नंबर पांच में क्या रहेगा सुनो मेरे भाई, आगे की कविता पढ़ेंगे कि नदी के द्वीप कलगी बाजरे की, ये कविता हम इनके द्वारा, ये जो दो कविताएं यहाँ पढ़ने को मिलेगी। नरेश मेहता की माँ वृक्षतत्व किरण धेनु, ये कविताएं हमें यहाँ पर पढ़ने को मिलेगी। तीन कविताएं तुम्हारी नरेश मेहता जी की। नागा अर्जुन कवि की हमें कि प्रेत का बयान यह दंती दंतरित मुस्कान, ये भी हमने सेकंड ईयर में बहुत अच्छे से पढ़ी थी मेरे भाई, सेकंड ईयर में पढ़ी थी, बड़ी जबरदस्त कविता थी तुम्हारी सेकंड ईयर में। इस बार हमें फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ने को मिल रही है, ठीक है। भवानी प्रसाद मिश्र का कौन सा गीत फरोज कहीं नहीं बचे, ये तुम्हारी कविताएं किसकी होगी मेरे प्यारे साथी? भवानी प्रसाद मिश्र की। ओम पुरोहित कागद, इसके द्वारा पूछती है वेकलू तपस्वी रुख क्यों भटकती है, हरा कर देगी बरसों जल, ये तमाम चीजें हमें मेरे प्यारे साथी किसमें पढ़ने को मिलेगी? यूनिट नंबर पांच में मिलेगी, ठीक है। तो ये था मेरे प्यारे साथियों तुम्हारा EXAM SYLLABUS।
अब उसके रिगार्डिंग अगर तुम चाहते हो कि सर जी हमारे लिए वन वीक इनफ नहीं है, हम तो ज्ञान चाहते हैं, पूरा भरमार ज्ञान चाहते हैं, तो मेरे भाई कुछ है कि यहाँ पर पुस्तकों के नाम भी लिखे हुए हैं कि आप अगर पढ़ना चाहते हो, कोई बुक लेना चाहते हो तो यहाँ से ले सकते हो। कि हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ना है तो डॉक्टर नागेंद्र जी की एक पुस्तक आएगी, वो ले सकते हो। हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास पढ़ना है तो राम स्वरूप चतुर्वेदी की, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास पढ़ना है तो डॉक्टर बचन सिंह की, हिंदी के प्रतिनिधि आधुनिक कवियों के बारे में पढ़ना है तो द्वारका प्रसाद सक्सेना की ले सकते हो। आधुनिक हिंदी काव्य शिल्प पढ़नी तो डॉक्टर मनमोहन अवस्थी की, कविता के नए प्रतिमान पढ़ना है तो डॉक्टर नामवर सिंह की, आधुनिक काव्य की प्रवृत्तियां पढ़नी है तो डॉक्टर नामवर सिंह की। तो ये भैया कुछ है कि यहाँ पर कविताएं और बुक और उनके राइटर दिए हुए हैं, आप जो लेना चाहते हो ले सकते हो, ठीक है। जैसे नई कविता हमें पढ़ने को मिलेगी तो डॉक्टर देवराज जी की हम बुक ले सकते हैं मेरे भाई। और इस तरीके से यहाँ पर और भी मिल जाएगी। भारतीय काव्य शास्त्र पढ़ना है तो बलदेव प्रसाद उपाध्याय की ले लीजिए। तो काफी कवियों के नाम और बुक्स दी हुई है मेरे भाई। यहाँ पर सेमेस्टर फोर चलेगा जो हमारे काम का नहीं है, अभी हम थर्ड सेमेस्टर के ऊपर क्लास लगा रहे हैं। तो उम्मीद करूंगा मेरे भाई क्लास तुम्हारे लिए काफी हेल्पफुल है और पूरा BATCH लेने के लिए तुम मेरे भाई पावर ऑफ एजुकेशन के चाहने वाले तुम आज ही इसे परचेज करोगे, आज ही तुम इसे परचेज करोगे और अपने तमाम साथियों को आज बता दोगे कि भैया BATCH आ चुका है। क्वालिटी पर फोकस मत करना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मेरे भाई, क्वालिटी की कोई दिक्कत नहीं है। दो चार दिन की दूरी है बस, फिर से तुमसे मिलना जरूरी है, टेंशन मत लेना, ठीक है। फिर से मुलाकात होगी हमारी। अभी के लिए क्लास एंड कर दूं मेरे भाई, ओके। अभी के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय हिंद, जय भारत मेरे प्यारे।